हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए टॉपिक के साथ फिर से हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे candid cl vaginal suppository के बारे में। Candid cl vaginal suppositories के मैं आपको use, benefit, dose, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल ज़रूर करें, ताकि जब भी मैं कोई Medicine से रिलेटेड वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा सबसे पहले जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Candid cl vaginal suppository दो दवाओं से मिलकर बनी एक एलोपैथिक दवा है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से महिलाओं के योनि में इन्फेक्शन हो जाने के कारण उसके इलाज के लिए इसे यूज़ किया जाता है। जैसे कि इन्फेक्शन होने के बाद योनि में जलन, खुजली या फिर बहुत ज़्यादा पानी आना। इसके अलावा और किन किन प्रॉब्लम्स में इसके benefits देखे जाते हैं वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा इसे यूज़ करने का सही तरीका और सही समय। साथ साथ हम ये भी जानेंगे क्या इसे यूज़ करते समय महिलाएं संभोग कर सकती हैं कि नहीं कर सकती हैं। तो आप लोग बने रहिए इस वीडियो में। फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग, आप स्क्रीन पर देख रहे होगे। Candid cl vaginal suppository, यह एक स्ट्रिप में तीन कैप्सूल्स होते हैं और इस तीन कैप्सूल्स के जो प्राइस हैं वो हैं लगभग एक सौ छियालीस रुपये। कंपनी इसे बनाती है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है क्लिंडामाइसिन सौ एम जी और क्लोट्रिमाजोल दो सौ एम जी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ किन्हें इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिन महिलाओं को पीरियड चल रहा हो उस दौरान इसको इस्तेमाल नहीं करना है, इस बात का खास तौर पर ध्यान रखें। और अगर वो इस दौरान यूज़ करना चाहती हैं तो पहले डॉक्टर की सलाह लें। अगर वो कहते हैं कि आप यूज़ कर सकती हैं तो आप यूज़ कर सकती हैं, नहीं तो ना करें। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी दवा हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफ़ेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। हो सकता है रिप्लाई करने में देरी हो जाए, लेकिन मैं जवाब ज़रूर दूंगा। दोस्तों यूट्यूब ने थोड़ी चेंजिंग करी है कमेंट बॉक्स में। जिन लोगों का मैसेजेस मैं पढ़ के रिप्लाई कर देता था वो कमेंट हाइड हो जाता था, लेकिन अब वो हाइड नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से मुझे ये नहीं पता चल पा रहा है कि मैंने किसे जवाब दिया है किसे नहीं दिया है। तो अगर आपको जवाब ना मिल पाए तो मैं माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों से। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ इससे होने वाले benefits. जिन महिलाओं के योनि में सूजन हो जाती है तो ये योनि के सूजन को धीरे धीरे कम कर देता है। और जिन महिलाओं को पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ हो जाता है यानी पीआईडी की प्रॉब्लम हो जाती है, उन महिलाओं को ये दिया जाए तो उसे भी ये ठीक कर देता है। और मैं आपको बता दूं, या फिर किसी को वाइट डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा हो रहा हो उसे भी ये धीरे धीरे कम कर देता है। और बहुत महिलाओं को candidiasis की प्रॉब्लम होती है तो candidiasis में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। यह भी एक तरह का फंगस होता है जिसे ये ठीक कर देता है और ये फंगस महिलाओं के योनि में हो जाता है।
और मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब ये चीज़ें ठीक होने लगती हैं, जितने भी इन्फेक्शंस हैं योनि के वो ठीक होने लगते हैं, तो ऑटोमेटिकली वेजाइनल खुजली बंद हो जाती है, जलन बंद हो जाता है। और मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर किसी को खुजली बहुत ज़्यादा हो रही हो योनि में तो उनको लीव सेट फाइव एम tablet या फिर L C Z five M G tablet लेना चाहिए। अगर आपने ये दोनों वीडियो नहीं देखी है तो ये वीडियो ख़त्म होने के बाद वो वीडियो एंड स्क्रीन पर आ जाएंगी, आप देख सकते हो। उसे दिन में एक बार लीजिए आप, आपकी खुजली में बहुत जल्दी आराम हो जाएगा। तो ये थे इसके benefits. अब मैं आपको बताता हूँ इसे Use करने का सही तरीका। ये आपको ज़रूरी है समझना कि इसे Use करने का सही तरीका क्या है और किस समय Use करना है। इस पिल्स को आपको नाइट में सोने से पहले आपको इसे उंगली के द्वारा अंदर तक लगाना है। जितना आप इसे अंदर कर सकती हैं उतना इसे आपको अंदर करना है योनि के, और छोड़ देना है। फिर आप रिलैक्स होके आप सो जाइए। सुबह उठिए, फिर आप इसे वॉश कर सकते हो और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इस तरीके से इसे लगातार तीन दिन तक Use करना होता है। कई बार फंगस ज़्यादा हो जाता है या फिर इन्फेक्शन ज़्यादा फैल चुका होता है तो इसका इस्तेमाल तीन दिन और बढ़ा दिया जाता है, यानी कि तीन दिन से छः दिन कर दिया जाता है। तो इस बात का ध्यान रखिए, अगर आपको डॉक्टर जितने दिन का कहें उतने दिन में ही आपको Use करना है। तीन दिन कहे तो तीन दिन Use करिए, छः दिन कहे तो छः दिन भी आप Use कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसे Use करना होता है। अब मैं आपको बताता हूँ क्या इसे Use करते समय संभोग कर सकते हैं, यानी इसे लगाने के बाद संभोग कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, आपको संभोग नहीं करना है। जब तक आप ये पिल्स इस्तेमाल कर रही हैं तब तक आपको संभोग नहीं करना है, तो इस बात का ध्यान रखें। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट। वैसे इसका कोई साइड इफ़ेक्ट देखा नहीं जाता, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ, अगर जब आप इसे Use करती हैं और आपको पहले से ज़्यादा जलन महसूस होने लगे और वो जलन बरकरार रहे, बहुत दिक्कत होने लगे, तो समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा है। या फिर उसमें खुजली बहुत ज़्यादा बढ़ जाए पहले से ज़्यादा, तो भी आप समझ सकते हैं कि ये आपको सूट नहीं हो रहा है। और जब आपको ये दवा सूट ना हो तो तुरंत आपको गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर से मिलना चाहिए और डॉक्टर की सलाह पर ही जो वो कहें वो करना चाहिए आपको। और कोई भी दवा Use करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवा Use ना करें। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई दवा के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.